आज हम कुछ useful tips or tricks देखेंगे Hello friends, आप का सवाकते प्रेजंटेशन पावर with R&R तीवरिपे आज हम 4 tips or tricks देखेंगे जो आपका presentation क्रेट करते हुए time डाइम सेव कर सकते हैं तो हमारी सबसे पहली trick है default color shape का कैसे change करें तो इस चीज के लिए आभी देखिए अगर मैं कोई भी शेप ड्रॉ करता हूं तो वो डिफॉल्ट कलर में आ जाएगा इस सपोज मैंने रेक्टैंगल इसे ड्रॉ किया तो यह ब्लू आउटलाइन और ब्लू कलर में है तो इसे हमें जब भी हम ड्रॉ करेंगे तो हमारी मन पसंद का कलर आना चाहिए इस चीज के लिए आपको जो कलर चाहिए आप वो रख दीजिए मैंने ब्लैक आउटलाइन और और औरेंज कलर रख दिया है इसके बाद आपको शेप को क्लिक करने के बाद राइट क्लिक करना है राइट क्लिक करने के बाद आपको यहां पर से सेट ऐस डिफॉल्ट शेप यहां पर आपको ऑप्शन दिखाए देगा उस पर आपको क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद यहां पर आप अगर कोई भी शेप ड्रॉ करते हो तो वो आपके मन पसंद जो कलर आपने दिया था वो इसमें यानि वो कलर में आ जाएगा फिर आप कोई भी शेप ड्रॉ करोगे तो वो ब्लैक आउटलाइन और ओरेंज कलर में ही आएगा अगर आपने दुसरा कलर दिया हो तो वो कलर में भी आ जाएगा तो चलिए बढ़ते हैं सेकेंड ट्रिक की तरफ हमारी सेकेंड ट्रिक है कि फॉर्मेट पेंटर को हम कैसे यूज़ करें तो इप सपोज अगर मुझे कोई भी शेप ड्रॉ करने के बाद इसके जैसा मुझे उसे इफेक्ट देना है तो मैं इस चीज़ के लिए पहले सबसे पहले जो भी शेप मुझे वैसा करना होगा मैं उसे ड्रॉ करूँगा अभी मैंने यहाँ पे एक रेक्टैंगल लिया है मैंने इसे ड्रॉ किया मुझे अभी इसकी तरह मुझे उसे भी करना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा format painter home page पर आपको दिखाए देगा तो आपको जैसे ही आप format painter पे क्लिक करते हो आपके pointer के सामने एक brush आ जाएगा और जैसे ही आप क्लिक करोगे यही design में दुसरा भी shape आ जाएगा format painter आप कोई भी shape के लिए use कर सकते हो अभी मैंने यहाँ पे circle किया है मैंने इस पर click किया जिसके जैसा करना है तो मैं जो भी आगर यहाँ पर shape ले लेता हूँ मैं उसे इसकी तरह कर सकता हूँ बढ़ते हैं हमारे तीसरे trick के और हमारे तीसरे trick है power point का color कैसे change करें तो इस चीज के लिए आपको सबसे पहले file option पे जाना है file option पे जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक option लिखा हुआ दिखाए देगा सबसे नीचे option पे आप जैसे ही click कर लेते हो आपके सामने कुछ इस तरह की screen दिखाए देगी screen दिखाए देने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारी चीजे दिखाए देगी कि आप जनरल होगी, प्रूफिंग है, सेव है, लैंगवेज है, एडवान्स है, ऐसी बहुत से चीज़े आपको यहाँ पे दिखाए देगी. तो यहाँ पे जनरल में आपको आफिस थीम दिखाए देगा. अब इस theme में जाके आपको यहां से dark gray कर देना है dark gray करने के पाद अगर आप चाहो तो और setting कर सकते हो तो यहां पे कर लेने के बाद हमें OK कर देना है तो आपके PowerPoint का theme change हो जाएगा तो बढ़ते हैं हमारी अगली trick पे हमारी अगली trick है how to use action button to go on any slide यानि कोई भी स्लाइड पर जाने के लिए हम कैसे यूज करें अभी यहाँ पर हमने तीन स्लाइड ली है यहाँ पर आप देख लीजिए हमने अलग-अलग स्लाइड पर अलग-अलग नंबर इंसर्ट किये है अभी मुझे फॉर्स स्लाइड से डिरेक्टली थर्ड स्लाइड पर जाना है second slide मुझे skip कर देनी है तो इस चीज के लिए में first से सीधा third पर कैसे आओ इस चीज के लिए मैं अभी example के लिए यहां पर एक shape draw कर लेता हूं draw कर लेने के बाद यहां पर मैं text टिक देता हूं to slide 3 यहां पर मैंने text लिएने के दिखाए देगा तो वह action पर आपको क्लिक करना है action पर क्लिक करने के बाद यहां पर बताएगा mouse click या mouse over यानि mouse अगर आपका उसके उपर से चला गया तो वह कौन से slide पर जाएगा या फिर mouse click तो हमें माऊस क्लिक पर जाना है. यहां पर नन होगा. यहां पर से आपको hyperlink to. यहां पर से और में ही third slide है. तक हमारी last slide है. तो हम यहां पर क्लिक कर देंगे. Last slide पर. Last slide पर क्लिक करने के बाद मेरा number मैं second पर आज़ा. अभी मुझे directly third पर जाना है. तो मैं इस पर क्लिक करूँगा To Slide 3 तो ये सीधा मुझे Slide 3 पर ले जाएगा तो ये थी हमारी ट्रिक तो अभी याद करने के लिए कि ये Slide कुन सी है इसके लिए मैं अलग-अलग Shapes ड्रॉ कर लेता हूँ तो यहाँ पर मैंने Draw कर लेने के बाद अभी जैसे ही मैं Slide Show Mode पर आउन करता हूँ इस पर क्लिक करता हूँ मैं सीधा डिरेक्ली Slide 3 पर आजाता हूँ अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजे ताकि मैं और वीडियो लाता रहूँ अभी के लिए बाए